सूप्रभाद बच्चों इंदी के कर्षा में आप समीता विट्स स्वागत है आज अब लोग इंदी के कर्षा में फिर सेह बार लिंक को पढ़ेंगे और देखेंगे बच्चों आप पहले से पढ़ें लिंक इसे कहते हैं पुलिंक इसे प्रकार देखेंगे आज हम लोग कुछ और स्टिलिंग और पुलिंग पढ़ेंगे और आपकों कॉपी मेरें तो जब यह शुरू करते हैं बैल बैल एक पुलिंग शब्ध है बैल शब्ध का स्टिलिंग शब्ध होता है गाय पुत्र पुत्री बच्चों पुत्र का अर्थ होता है बेटा और पुत्री का अर्थ होता है बेटी हाथी नौकर नौकरान खोड़ा खोड़ी शिक्षक शिक्षका बच्चों, यहाँ पर शिक्षक का आर्थ होता है सर जैसे आप लोग स्कूल में सर है नौकर शिक्षका अठथ मैडम जैसे हम लोग को आप लोग क्या कहते है मैं तो हम लोग शिक्षका है देव देवी देव का अर्थ होता है भगवान जैसे भगवान शिरक्ष्ण और देवी, देवी कार्थ होता है जैसे देवी मा, दूर्गा मा शे, शेर्ण अब आप लो एक क्रिया कला तो बच्चों आज यही तक धन्यवा आपका दिन मांगल में